शुरू शुरू में जब हम पढ़ रहे होते हैं तो हम बहुत ज़्यादा पढ़ने की कोशिश करते हैं, सब कुछ पढ़ जाते हैं। दो तरह गलतियाँ मैंने देखा है करते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो प्री ही साल भर पढ़ते रहते हैं, ये नहीं कि दो विकल्प देखा कुछ ठीक लगा बस ऊपर से मार के निकल गए, बाकी हो सकता है उससे बेटर आंसर और नीचे पड़ा हो। आप पहला आंसर लिखना शुरू करिए, आप मत सोचिए कि नहीं बेटर ज्ञान हो जाएगा तब हम आंसर लिखेंगे, ऐसा कभी नहीं होता है। पहला आंसर सबका ख़राब होता है।
हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है विभांशु, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज हमारे साथ यूपी पीसीएस 2022 में सिलेक्टेड चंद्र प्रकाश गौतम सर है। सर का सिलेक्शन 36 रैंक के साथ यूपी पीसीएस 2022 में हुआ है SDM की पोस्ट पर। तो आज के इस वीडियो में आ, कुछ अलग हम बात करने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे छात्र हमारे साथ नए जुड़े हुए हैं, बहुत सारे छात्र पुराने जुड़े हुए हैं, बहुत सारा उन लोग का डाउट्स भी होता है एंड हर स्टेज, चाहे प्री के लेवल पर बात करें, मेंस पर या फिर इंटरव्यू के टाइम पर, बहुत सारी गलतियाँ छात्र करते हैं, चाहे नए हों चाहे पुराने हों। तो सर का काफ़ी लंबा अनुभव रहा है, तो सर से आज के इस वीडियो में इसी के बारे में डिटेल में चर्चा करने वाले हैं कि छात्र कौन सी गलतियां करते हैं, कौन सी उनको नहीं करनी चाहिए, ताकि जो है इतना ज़्यादा समय छात्रों को ना लगे जब मतलब सिलेक्शन लेने के लिए। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सर हमारे व्यूअर्स जो वीडियो देख रहे हैं, हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई।
धन्यवाद विभांशु जी।
सर हम सबसे पहले तो आपके बारे में थोड़ा जानना चाहेंगे कि आपकी पढ़ाई क्या रही, क्या पढ़ाई रही और कहाँ से रही पढ़ाई?
जी मैं चंदौली डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ, गांव में मेरा घर है और मेरी प्रारंभिक शिक्षा बारहवीं तक गांव, कुछ गांव में कुछ गांव के पास दस बारह किलोमीटर दूर गांव सरकारी स्कूल से हुई है। उसके बाद उच्च शिक्षा के लिए मैं इलाहाबाद आया, यहाँ से बी और एम ए किया। एम ए मैंने दर्शन शास्त्र में किया हुआ है और पढ़ाई का पूरा माध्यम मेरा हिंदी रहा है।
हिंदी रहा। और तैयारी का माध्यम क्या रहा सर आपकी?
तैयारी का भी माध्यम मेरा हिंदी ही रहा है।
तो सर जब आप जैसे कि पीसीएस की तैयारी शुरुआत में स्टार्ट किए थे या फिर यूपीएससी वगैरह ट्राई किया था?
जी मैं यूपीएससी और पीसीएस दोनों साथ देना शुरू किया और मतलब अटेम्प्ट देने से पहले मैंने सिलेबस का एक बेहतर तरीके से एनालिसिस किया, रिसोर्स जुटाए, तैयारी कर मतलब प्रीलिम्स तब उसके बाद देना शुरू किया पढ़ वढ़ के अच्छे से। तो शुरुआत में मेरा पीसीएस में भी हुआ, यूपीएससी में भी हुआ, तो दोनों का मेंस एक ही साथ मैंने दिया। उसके बाद दिक्कत ये आ गई कि मतलब क्लैश करने लगा मेंस, तो मुझे लगा कि मतलब मुझे पहले पीसीएस बन जाना चाहिए फिर यूपीएससी देना चाहिए। तो मैंने यूपीएससी को या तो छोड़ दिया या फिर कुछ अटेम्प्ट मैंने दिए ज़रूर, पर अच्छे से नहीं दिया और पीसीएस पे पूरा फोकस करके मैं लगा रहा।
सर उन नए छात्रों को आप क्या कहना चाहेंगे, जैसे कि आपने अभी बताया कि आपने दोनों शुरुआत में दिया लेकिन कहीं ना कहीं क्लैश वाला प्रॉब्लम आ रहा था, तो उन नए छात्रों को क्या कहना चाहेंगे कि जो यूपीएससी और पीसीएस दोनों का सपना देख रहे हैं तैयारी करने का, तो मतलब शुरुआत में उनको यूपीएससी करना चाहिए या फिर पीसीएस का ही पहले करके यहाँ सिलेक्शन ले लेना चाहिए?
दरअसल आपका क्वेश्चन बड़ा जटिल है, इसका आंसर बड़ा स्पेसिफिक हो सकता है, पर मैं ये कहना चाहूँगा कि सिलेबस देख लीजिए दोनों का। अभी चूँकि वर्तमान स्थिति जो है यूपीएससी में ऑप्शनल विषय है, बड़ा रोल होता है सिलेक्शन में उसका, और पीसीएस में ऑप्शनल हटा दिया है उन्होंने और दो नए पेपर ऐड कर दिया है।
तो इस रूप में दोनों का मेंस देना, जबकि दोनों का मेंस ऑलमोस्ट एक ही मंथ में पड़ता है, जैसा कि हम पिछले कई वर्षों में देखते आए हैं। तो दोनों को मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है मेरे हिसाब से। अगर वेल प्रिपेयर है बच्चा तो दे भी सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन वहाँ ऑप्शनल करना, यहाँ हिंदी के लिए अलग से पेपर होता है जिसका नंबर जुड़ता है, ऐसे तो दोनों मान लीजिए होता है। और फिर यहाँ पे दो यूपी के स्पेशल पेपर देना जिनका नंबर बहुत मायने रखेगा मेंस में, तो थोड़ा सा क्लैश करेगा और कहीं ना कहीं फोकस गड़बड़ हो सकता है। तो अगर यूपीएससी में तैयारी अच्छी है तो आप यूपीएससी दीजिए, नहीं तो अगर पीसीएस में तैयारी बढ़िया है तो पीसीएस दे लीजिए, फिर उसके बाद यूपीएससी ट्राई करिए, ये भी कर सकते हैं।
तो जब आपने सर अपनी तैयारी शुरुआत में स्टार्ट की थी, आ, कब मतलब किस सन में आपने की थी, और जब स्टार्ट की थी तो मतलब किस तरीके से आपने गाइडेंस लिया, मतलब कहीं कोचिंग का सहारा लिया या कोई मार्गदर्शक रहा या फिर खुद ही आप अपने मार्गदर्शक रहे?
जी, तैयारी सही ढंग से करने की बात की जाए तो 2014 के बाद से मैंने तैयारी ठीक ढंग से शुरू किया और उसमें कई जगह इन्वॉल्व रहता था, तो तैयारी मतलब थोड़ा शुरू में कम अच्छी थी, पर उसके बाद तैयारी मैंने मतलब एकाग्र होकर तैयारी करना शुरू किया। तो उस दौरान मैंने जीएस का सिलेबस यूपीएससी का बहुत अच्छे से एनालाइज किया और देखा कि क्या-क्या रिसोर्स हो सकते हैं। तो मैंने मार्केट से रिसोर्स जुटाए और मेंस के लिए मैंने कहीं कोचिंग नहीं किया। हाँ, नो डाउट ये कहने में हमें कोई दिक्कत नहीं है कि मैंने कई सारे कोचिंग का रिसोर्स ज़रूर पढ़ा, कुछ यूट्यूब के माध्यम से, कुछ मार्केट से उठाकर। खासकर इसमें विजन का बहुत ज़्यादा रोल है रिसोर्स जुटाने में। और यूट्यूब पे कहें तो स्टडी आईक्यू के कुछ वीडियो, दृष्टि के ढेर सारे वीडियो हमने देखे। और वेब अगर वेबसाइट की बात करें तो मैं इनसाइट आईएएस को प्रॉपरली पढ़ता रहता था। उसका बीच में अभी हिंदी का बंद कर दिया है। हिंदी का बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने पूरा कैटेगराइज करके चारों पेपर का अपना डेली का जितना कुछ न्यूज़ आता था वो देते थे। पर इधर हिंदी का बंद हो गया है, पर इंग्लिश उतनी टफ नहीं होती कि कोई बच्चा समझ ना पाए, ईजिली समझ सकता है उसको।
सर, उन छात्रों के लिए जाना चाहेंगे जो नए हैं, मान लीजिए तैयारी के बारे में सोच रहे हैं, तो क्योंकि आपने जब तैयारी स्टार्ट की थी तब कुछ दौर अलग था, तब इतना सोशल मीडिया का ज़माना नहीं था, अभी सोशल मीडिया भी आ चुका है, तो वो तैयारी के बारे में सोच रहे हैं तो उनको मतलब क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए, क्योंकि गलतियां बहुत मैटर करती हैं आपकी तैयारी में।
विभांशु जी, मेरा मानना है कि अगर कोई बच्चा सिविल सर्विस में आना चाहता है तो सबसे प्राथमिक काम ये होता है कि अगर आप कहीं युद्ध करने जाते हो तो आप दुश्मन के बारे में बेहतर तरीके से जानें, आप उसके हर रणनीतियों के बारे में जानें, उसका क्षेत्र क्या है, उसके संसाधन क्या है, सब चीज़ जानें। तो ठीक उसी को आप यहाँ भी लागू कर सकते हैं। आपको अगर पीसीएस में जाना है या यूपीएससी करना है तो आप उसका सिलेबस उठा लीजिए, सिलेबस बेहतर ढंग से देख लीजिए। और मैं तो कहूँगा सिलेबस इवन पूरा याद होना चाहिए। मुझे सिलेबस का हर बिंदु, हर शब्द याद है, अभी भी मुझे याद है। कोई कहीं से पूछ ले किसी पेपर का, मैं बता दूंगा खंडवार भी और बिंदुवार भी।
तो अगर आपको सिलेबस याद है बेटर ढंग बेटर ढंग से तो आप न्यूज़पेपर पढ़ेंगे या फिर टेक्स्ट बुक पढ़ेंगे या फिर किसी कोचिंग का नोट्स पढ़ेंगे तो आप समझ पाएंगे कि ये चीज़ किस पेपर के किस खंड की है, किस यूनिट में जाएगी ये, और दिमाग में चीज़ें कैटेगराइज होके एंटर करती हैं। जब दिमाग कैटेगराइज करके चीज़ों को एंटर करता है, यानी स्पेसिफिक तरीके से एंटर कर रहा है दिमाग में चीज़ें, तो आप उसको रिकॉल भी बेहतर तरीके से कर पाएंगे वक्त पे। इसलिए सिलेबस से हमेशा अवेयर रहें और सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ें, जो बिंदु मेंशन है उसमें वही पढ़ें, अतिरिक्त बिल्कुल ना पढ़ें, क्योंकि सिलेबस इतना वास्ट ऐसे ही है, अगर अतिरिक्त पढ़ेंगे समय ज़ाया करेंगे तो फिर सिलेबस ही कहाँ पूरा हो पाएगा।
सर, ये तो रही नए छात्रों के लिए, बहुत सारे पुराने छात्र भी हैं जो कि अटेम्प्ट देते हैं प्री का, और प्री मतलब कई बार से उनका नहीं हो रहा या पहली बार उनका नहीं हुआ उन्होंने दिया, तो प्री के लेवल पर आप क्या बताना चाहेंगे कि मतलब क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए, चाहे नए छात्रों चाहे पुराने छात्रों?
कई बार जैसे हम कई बार मेंस दे रहे हों या फिर हम कई बार तैयारी कर रहे हों, भले प्री ना हो रहा हो, तो लोग दो तरह गलतियां मैंने देखा है करते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो प्री ही साल भर पढ़ते रहते हैं और वो घटना चक्र या फिर किसी वैसे जो क्वेश्चन बैंक होते हैं उसी पे अटके रहते हैं। देखिए, कोई किसी भी परीक्षा में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन रिपीट नहीं होते हैं, कुछ एक प्रश्न ही रिपीट होंगे ना। आप नई चीज़ें पढ़िए, नई चीज़ें कहाँ से मिलेंगी? एन सी ई आर टी से मिलेंगी, टेक्स्ट बुक से मिलेंगी, है ना, न्यूज़पेपर से मिलेंगी। आप नई चीज़ें पढ़िए, नो डाउट हमें क्वेश्चन बैंक करके जाना है, कोई नहीं छोड़ता, हम क्यों छोड़ें, लेकिन आप टेक्स्ट बुक ज़रूर पढ़िए। एन सी ई आर टी तो सभी करते हैं, आप भी करिए, क्योंकि वहीं से आपका जो नींव की बिल्डिंग होती है वहीं से स्टार्ट होती है। तो टेक्स्ट बुक ज़रूर पढ़ना चाहिए मेरे ख्याल से। और सबसे बेटर तरीका आजकल ये है कि आप कम से कम चार महीना प्रीलिम्स को दीजिए लास्ट में, और उस दौरान आप पढ़ने के साथ साथ प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी हल करिए और टेस्ट पेपर आप कोचिंग में अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, कोई बात नहीं है, बाज़ार में बहुत सारे कोचिंग के टेस्ट पेपर पड़े रहते हैं, आप उठा कर ले आइए, टाइम बाउंड मैनर में वॉच लगा पे लगा लीजिए टाइम, और ओ एम आर शीट भी आती है उसको भी ले लीजिए। आप पूरा परीक्षा के माहौल में घर पे टेस्ट दीजिए, कम से कम चालीस पचास टेस्ट दे दीजिए तमाम कोचिंगों के टेस्ट सीरीज ला के। तो इससे क्या होगा, आप गलतियाँ कहाँ करते हैं या फिर नए क्वेश्चन कैसे डील करना है, कुछ गेस वर्क करना होता है, तो इसकी जो स्किल होती है सब वहीं से डेवलप हो जाएगी टेस्ट पेपर से।
सर, बहुत सारी गलतियां उस टाइम होती हैं जिस दिन हमारा एग्जाम होता है, खासकर प्री का, तो उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि वहाँ एग्जाम सेंटर पर हमें किस तरीके से माहौल बनाकर रखना चाहिए एग्जाम का।
सबसे बड़ी बात तो यह है कि उस दिन इतना प्रेशर रहता है, या एक दिन पहले इतना प्रेशर रहता है कि हम ठीक से सो नहीं पाते हैं। इवन कितने लोग बिना सोए जाते हैं, मैंने भी बहुत सारी परीक्षाएं बिना सोए दिया है, नींद का इशू मेरे साथ रहता था। पर मैं जब लेटता था रात में ग्यारह बारह बजे जब भी, तो मैं मान लेता था कि मैं लेटा हूँ तो सो ही रहा हूँ, मन को मतलब मना लेता था।
तो जब आप सोए नहीं रहते हैं तो दिमाग अच्छे से वर्क नहीं करता है वहाँ पे, और कई सारे प्रश्न आप जल्दीबाजी में या फिर कुछ की वर्ड्स होते हैं जैसे कि निम्नलिखित में से क्या नहीं है, आपने नहीं पे ध्यान नहीं दिया, या कुछ ऐसे कीवर्ड्स होते हैं जिनको आप केयर नहीं करते हैं, क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि इन सब गलतियों को रिमूव करने के लिए आप तैयारी इतना बेटर करिए कि आप कॉन्फिडेंट रहिए कि नहीं मैंने पढ़ा है तो वहाँ पे रिकॉल कर ले जाऊँगा। आप लास्ट के एक दो दिन, दो दिन पढ़ के क्या ही कर लेंगे। तो उस तनाव से मुक्त रहिए, लास्ट में दो दिन पढ़ना है, चिल करिए, एक आध मूवी देख लीजिए और एंजॉय करिए। साथ ही जब आप क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कर रहे हैं परीक्षा में, तो मेरा मानना है कि उस दौरान आप हर शब्द को इतना केयरफुली पढ़िए कि कोई भी शब्द मिस न होने पाए, कीवर्ड मिस न होने पाए। साथ ही जब विकल्पों पे आप विचार कर रहे होते हैं तो बड़ा खुले दिमाग से विचार करें। ये नहीं कि दो विकल्प देखा, कुछ ठीक लगा, बस ऊपर से मार के निकल गए, बाकी हो सकता है उससे बेटर आंसर और नीचे पड़ा हो, है ना। कई बार एक ही प्रश्न के दो तीन आंसर होते हैं, पर उसमें मोस्ट जो इम्पोर्ट बेटर होता है वो हमें चुनना होता है। तो आप केयरफुली पूरे विकल्पों को भी पढ़ें, फिर जो चयन करना हो चयन करें। तो इससे क्या होगा कि जो मानवीय भूल होती है परीक्षा में आठ दस क्वेश्चन गड़बड़ हो जाते हैं, वो नहीं होंगे आप।
मेंस के लेवल पर आपको क्या लगता है क्या गलतियां मतलब छात्र करते हैं या फिर आपके एंड से मतलब आ, कुछ गलतियां यदि हुई हो तो?
जी जी, मुझसे भी काफ़ी गलतियाँ होती थी, चूँकि मुझे बताने लायक तो कुछ है नहीं, मैं यही बता सकता हूँ कि जो गलती मैंने की आप न करिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आप लोग जब मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो कोशिश ये करिए कि जैसे चौबीस का देना है जैसे अटेम्प्ट, तो मेरा मानना है कि मतलब अक्टूबर महीने तक उसका लगभग सिलेबस कवर हो जाना चाहिए, या फिर पच्चीस का देना हो तो अक्टूबर चौबीस तक सिलेबस कवर हो जाना चाहिए मेंस का, और आपका अक्टूबर तक नोट्स भी मोटी मोटा बन जाना चाहिए। उसके बाद आप कहीं भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए। आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं तो आप वहाँ पे वो सेक्शनल टेस्ट कराते हैं, फिर बाद में फुल टेस्ट कराते हैं। तो आप टेस्ट सीरीज जब ज्वाइन कर लेंगे तो आप टेस्ट भी देंगे, सिलेबस भी रिवाइज होता रहेगा आपका। अगर टेस्ट नहीं दे पाते हैं कोचिंग में जाके तो वही फिर प्रक्रिया, टेस्ट लाइए घर पे, हल करिए और उतना सप्ताह में पढ़िए, फिनालाइज करिए उसको। ये प्रक्रिया आप फरवरी तक कर लेंगे, लगभग चार पाँच महीने में काफ़ी टेस्ट हो जाते हैं। उसके बाद चूँकि आपने इतना मेंस कर रखा है बेटर तरीके से कि प्रीलिम्स का काफ़ी कुछ सिलेबस कवर हो जाता है, साथ ही टेस्ट देते हैं, दोबारा रिवाइज भी करते हैं उसको अच्छे से, तो वहाँ भी प्रीलिम्स चीज़ें कवर हो जाती हैं। अब समय आता है प्योर प्रीलिम्स पढ़ने का, तो इस दौरान आप सिर्फ प्रीलिम्स पे फोकस रखें, उस दौरान मेंस मत पढ़ें। ढाई तीन महीने तो प्रॉपरली वहाँ पे दें। एक अच्छे कैंडिडेट का आ, मतलब यही एक तरीका होता है कि प्रीलिम्स से पहले लगभग नब्बे परसेंट उसका मेंस हो जाना चाहिए, और साथ ही कम से कम हर टॉपिक पे एक बार आंसर राइटिंग उसकी हो जानी चाहिए।
ये हो गया प्री और मेंस का। सर इसके बाद हम जानना चाहेंगे कि जब आंसर राइटिंग और प्रैक्टिस वगैरह हम कर रहे होते हैं तो वहाँ पर भी बहुत सारी गलतियाँ होती हैं, तो उसके बारे में थोड़ा बताइए कि क्या मतलब गलतियाँ वहाँ पर नहीं करनी चाहिए।
देखिए, पहली दिक्कत ये होती है कि हम आंसर राइटिंग शुरू नहीं कर पाते हैं। हमें लगता है कि लिख ले जाएंगे, लिख ले जाएंगे। मुझसे भी ये गलतियाँ हुई पहले और उसका सीधे नुकसान मुझे मेंस में उठाना पड़ता था। तो आप ये मत सोचिए कि लिख ले जाएंगे वक्त पे, नहीं लिख पाएंगे। जब आप घर पे नहीं लिख पा रहे हैं खाली टाइम पे, तो वहाँ तो इतना प्रेशर रहेगा, कैसे लिख पाएंगे? और लिखेंगे भी तो बेटर आंसर नहीं लिख पाएंगे, क्योंकि वो कंपटीशन है, तो उसमें बेटर से बेटर चुनना है ना, कि कौन सबसे बेस्ट है उसे हमें चुनना है। तो आप बेझिझक जितना पढ़िए उसको एक बार रफली रफ करिए, कुछ मोटे मोटे पॉइंट बनाइए उसके, फिर दिमाग में उसको रिकॉल करिए, फिर उससे संबंधित आंसर, कोई प्रीवियस ईयर अगर क्वेश्चन पेपर है या फिर किसी किसी कोचिंग का भी, तो आप क्वेश्चन लीजिए और उस क्वेश्चन को लिखिए। आप पहला आंसर लिखना शुरू करिए। आप मत सोचिए कि नहीं बेटर ज्ञान हो जाएगा तब हम आंसर लिखेंगे, ऐसा कभी नहीं होता है। पहला आंसर सबका ख़राब होता है। आप लिखिए, देखिए कितना लिख पाते हैं। आप जितना लिख पाते हैं उसको ठीक है रख दीजिए, फिर खुद ही आप पढ़िए, एनालाइज करिए कौन सा पॉइंट छूट गया, नोट से मिलाइए। जब ये प्रक्रिया बार बार करेंगे तो एक समय के बाद आंसर राइटिंग आपको निर्देशन करता है पढ़ाई करने के लिए। जब आप आंसर राइटिंग करने लगते हैं तो वहाँ से आपको गाइडेंस, अपने आप से गाइडेंस मिलता है, निर्देश मिलता है कि नहीं नहीं किसी टॉपिक का कितना सेक्शन हमें पढ़ना है, कितना छोड़ देना है। क्योंकि आंसर छोटे लिखने होते हैं। शुरू शुरू में जब हम पढ़ रहे होते हैं तो हम बहुत ज़्यादा पढ़ने की कोशिश करते हैं, सब कुछ पढ़ जाते हैं, हाँ पता नहीं रहता कि लिखना कितना है।
पता नहीं।
पर जब आंसर लिख रहे होते हैं आप, तो आप देखते हैं कि डेढ़ सौ शब्दों में, ढाई शब्दों में आंसर लिखना है, तो उसमें खास खास बातें ही लिखना है हमें, वो भी पॉइंट फॉर्मेट में, मैप बना के, डायग्राम बना के, फ्लो चार्ट में। तो वहीं से आपको निर्देश मिलेगा कितना पढ़ा पढ़ना। इसलिए मेरा मानना है कि पढ़िए और साथ में लिखिए, और दोनों का अगर शुरुआत में सिक्सटी फोर्टी का रेशियो रखिए और एक समय के बाद फोर्टी परसेंट पढ़ना और सिक्सटी परसेंट लिखना कर दीजिए, निश्चित रूप से सिलेक्शन होगा। मैं मतलब ऐसा करके सिलेक्शन लिया हूँ, इसलिए मैं ऐसा कह पा रहा हूँ।
सर काफ़ी सारे कैंडिडेट्स पेन को लेकर बहुत कंफ्यूज रहते हैं जब आंसर राइटिंग करते हैं, तो थोड़ा पेन्स के बारे में हम जानना चाहेंगे कि आप किस पेन से लिखते थे या फिर पेन का कितना इंपॉर्टेंस रहता है।
जी, पेन को लेकर मैं काफ़ी सच में मैं सोचता रहता था कि कौन सी पेन बेटर होती है, टॉपर्स किस पेन से लिखते थे लिखते हैं। तो मैंने विजन I S वगैरह की वेबसाइट पे बहुत सारी कॉपियाँ पड़ी रहती है, वहाँ पे भी देखा तो मुझे कुछ खास समझ में नहीं आया पेन। तो मैं लिंक ग्लाइसर एक आती है उसी से ऑलमोस्ट लिखता था। पर इस बार मैं ध्येय में टेस्ट सीरीज दे रहा था, तो वहाँ पे एक सर मिले, चंद्रशेखर उपाध्याय सर, और उनसे मुलाकात हुई। उनसे मैंने सारी व्यथा अपनी बताया कि मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा है, ऐसी ऐसी स्थिति है, मेरी ये कापी है। उन्होंने मेरी कापी अच्छे से देखा, फिर एक पेन उन्होंने दिया मुझे, कहा कि आप इस पेन से लिखिए, देखिए कैसा महसूस हो रहा है आपको लिखने में, स्पीड में और देखने में। तो मैं लगभग एक डेढ़ पेज लिखा, फिर देखा तो राइटिंग उसे काफ़ी उभरी हुई, बड़ी अच्छी लग रही थी। तो मैंने कहा सर राइटिंग बड़ी अच्छी लग रही है और रुक नहीं रही है रही है पेन कहीं, एकदम मतलब स्मूथली चल रही है।
तो उन्होंने कहा फिर आप इस पेन को आजमाइए, अगला टेस्ट इसी से दीजिए। तो मैं गया फिर बाज़ार से पेन चार पाँच खरीद कर लाया और अगला टेस्ट मैं उसी से दिया। फिर सर को दिखाया मैंने कॉपी, तो बड़ा हंसे, कहे देखिए आप पुरानी कॉपी मिलाइए और इस कॉपी को मिलाइए, चार पाँच नंबर यूँ ही आपके बढ़ जाएंगे। तो सच में वो पेन मेरे लिए कहिए कि लकी साबित हुई।
थोड़ा पेन मतलब आप दिखा पाएँ अगर आपके यहाँ कुछ।
जी, पेन मेरे पास एक पड़ी हुई है, ये वी सेवन की पेन है जी।
अच्छा, वी सेवन यही तो आप लोग देख सकते हैं, ये है वी सेवन की पेन आती है पायलट की।
जी, पायलट की वी सेवन
तो इसका रिफिल वगैरह भी आता है या फिर यही आता है?
नहीं, इसका एक कॉटेज आता है और कॉटेज मेरे ख्याल से ये है कॉटेज, ये कॉटेज आता है।
अच्छा, ये
जब पेन ख़त्म हो जाती है तो इसको आप ऊपर का सेक्शन खोल के ये, ये सेक्शन खोल के आप इसको रिमूव करके ये वाला अटैच कर देंगे इसमें, तो आप फिर वर्क करेंगे पेन।
लगा सकते यही पेन आती है या फिर इसके अलावा भी बहुत सारे कैंडिडेट्स अलग?
एक पेन और आती है, मैं मतलब एक सर हैं सीबीआई में, उनका पब्लिक प्रोसिक्यूटर भी सेलेक्ट हुए हैं, तो उन्होंने भी मुझे सजेस्ट किया था एक बार यूनिबॉल की पेन, पर मैं उससे लिखा नहीं। पर अभी हाल ही में गया था एक दोस्त के लिए पेन खरीदवाने यही, तो मैंने सोचा कि उसको भी ट्राई किया जाए, तो एक पेन उसको मैंने खरीदवाया, पर अभी फ़ोन करके बताया कि यार ये भी अच्छी मतलब चल रही है। तो मैंने कहा ठीक है, जो बेटर लगे अपना उसको लिखो उससे।
अब सर लास्ट स्टेज जो होता है वो इंटरव्यू का होता है, तो इंटरव्यू के टाइम पर मतलब चाहे इंटरव्यू के लिए कहीं हम तैयारी कर रहे हैं या फिर इंटरव्यू देने जा रहे हैं, तो मतलब किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, मतलब कौन सी गलती वहाँ पर ना हो?
देखिए, इंटरव्यू का फेज़ थोड़ा सा डर भी पैदा करता है, लेकिन सबसे बेस्ट फेज़ होता है वो, क्योंकि वहाँ पे आप अपने आप को प्रेजेंट करते हैं उनके सामने। और प्री में तो किसी ने कहा आपने विकल्प चुन के लगा दिया, मेंस में आप अपनी बातें लिखते हैं, किसी के सिद्धांतों का हवाला देते हैं, रिपोर्ट का हवाला देते हैं। पर जब आप इंटरव्यू दे रहे होते हैं तो वहाँ सीधे पूछते हैं कि आपका ओपिनियन क्या है, अपने आप को आप प्रेजेंट कर रहे होते हैं, अपना ओपिनियन बता रहे होते हैं। तो बड़ा मज़ेदार फेज होता है ये। दरअसल मेरा तीसरा इंटरव्यू था, तो पहले इंटरव्यू में मुझे बहुत घबराहट होती थी, बहुत डरा हुआ था, पर दूसरा तीसरा इंटरव्यू बड़ा मतलब ठीक रहा मेरा। तो इंटरव्यू में बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप जो हैं जितना आपने पढ़ रखा है उतना लेकर जाइए, ईमानदारी से चीज़ों को बताइए। चीज़ें अगर नहीं आती हैं तो आप विनम्रतापूर्वक उनको माफ़ी, उनसे माफ़ी मांग लीजिए और उनको कहिए कि सर मैं जाकर घर पे या रूम पे इसको पढ़ूंगा आगे। ये कहने से एक सकारात्मकता दिखाई देती है कि नहीं बच्चा अभी नहीं जानता है पर आगे पढ़ने के लिए तत्पर है। मैं कहता था कि सर फला चीज़ कोई पूछ लिया, सॉरी सर नहीं आ, नहीं आ रहा अभी, मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, मैं सर इसको घर पे जाके ज़रूर पढ़ूँगा फिर से। तो इसका अच्छा इम्पैक्ट आता था। और साथ ही इंटरव्यू में मुझे लगता है कि कोई बनावटी चीज़ पेश नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखिए सर सबका ज्ञान सीमित होता है ना, जानने को तो अथाह चीज़ें कितना जान सकते हैं आप।
तो आप सब कुछ जान नहीं सकते हैं, जानने को बहुत चीज़ें हैं, इसलिए आप जितना जानते हैं उतना चीज़ें आत्मविश्वास के साथ बताइए, निडर होकर बताइए, और जो नहीं जानते उस पर माफ़ी मांग लीजिए। तो इसका बहुत सकारात्मक प्रभाव रहता है इंटरव्यू पर।
और हमारे साथ बहुत सारे छात्र जुड़े हुए हैं, तो उनके लिए कोई सजेशन या सुझाव और आपका एक्स्ट्रा रहेगा कि क्या चीज़ें करनी चाहिए क्या नहीं?
अ, मैं छात्रों को सुझाव ये देना चाहूँगा कि आप तैयारी करिए तो अपने आप को जज करते रहिए। जज किसी से तुलना करके नहीं, आपने कितना पढ़ा, कितना सीखा, इस रूप में जज करिए। और इसका सबसे बेटर तरीका ये होता है कि अगर प्रीलिम्स की तैयारी आप जज करना चाहते हैं तो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व कीजिए, मार्केट से टेस्ट पेपर ला के उनको सॉल्व कीजिए। और आप अगर मेंस में अपने आप को जज करना चाहते हैं तो जो uppsc के और uppcs के क्वेश्चन पेपर होते हैं उनको लाकर आप लिखिए, हल करिए, और उससे एक आइडिया लगेगा कि मैंने मतलब जितना पढ़ा है वो कितना प्रस्तुत कर पा रहा हूँ। भाई अल्टीमेटली तो मायने यही रखता है ना कि आप कॉपी पे कितना लिख पा रहे हैं, आप जानते कितना है ये बिल्कुल मायने नहीं रखता है। मेंस में आप कॉपी पे कितना लिख रहे हैं वही मायने रखेगा। तो आप सिर्फ दिखाने के लिए तैयारी बिल्कुल न करें, किसी से तुलना बिल्कुल न करें, सबकी क्षमता अलग-अलग होती है, आप अपनी क्षमता के हिसाब से बेहतर काम करिए और अपने आप को परखते रहिए। पैरा, एक पैरामीटर बना लीजिए कि नहीं एक हफ्ता में इतना पढ़ना है तो उतना करिए, टारगेट बनाकर चलिए। निश्चित रूप से डेली का रूटीन फॉलो करना इम्पॉसिबल होता है कई बार, पर आप सप्ताह का या फिर महीने का रूटीन बनाते हैं तो वो निश्चित रूप से फॉलो कर जाएंगे, है ना। तो इस तरीके से मैं कहूँगा नए बच्चों के लिए उनको शुभकामनाएं भी दूंगा और साथ ही कहूँगा कि अपना तैयारी बेहतर रखें, सिलेबस के साथ पढ़ते रहें अपना।
Okay, thank you so much sir, आपने हमारे व्यूअर्स को बहुत अच्छी गाइडेंस दी और भविष्य के लिए सर आपको बहुत सारी शुभकामनाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद विभांशु जी।
तो दोस्तों आप लोग को आज का वीडियो कैसा लगा? आज का वीडियो शायद हमने जितना वीडियो बना था उससे बहुत ही अलग था, क्योंकि हर वीडियो में हम बात करते थे क्या पढ़ना चाहिए या फिर क्या चीज़ें करना चाहिए, लेकिन आज के इस वीडियो में हमने बात की है कि क्या नहीं करना चाहिए। तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोगों ने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा, जानने को मिला होगा कि हमें एग्जाम्स में कौन सी मिस्टेक्स नहीं करनी चाहिए। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग एक बार कमेंट में अपनी राय जरूर दें। यदि आप लोग का कोई सजेशन या सुझाव होता है तो भी आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।